जब भी आप पेट्रोल पंप में पेट्रोल डलाने जाते हैं या फिर डीजल डलाने जाते हैं तो आपके को लगता है कि आपके कार या फिर जो भी गाड़ी है आपके पास उसमें पूरा पेट्रोल डल गया है, या फिर किसान भाई ही जाते हैं ट्रैक्टर लेके तो उनको लगता है कि पूरा डीजल आ गया है या फिर पूरा डीजल पेट्रोल आ गया है। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको अपने बातों में उलझा कर पेट्रोल पंप वाले पेट्रोल की चोरी करते हैं, डीजल की चोरी करते हैं। तो ये पूरा वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में ऐसा जानकारी देने वाला हूँ जो शायद आपको कभी कोई बताया ही ना हो। कुछ भाइयों को पता है और कुछ भाइयों को नहीं भी पता है। तो आज के लिए उन सभी भाइयों के लिए वीडियो बहुत जानकारीदार होने वाली है, तो पूरा लास्ट तक देखना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिएगा। तो हम ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए बताते हैं कि आखिर पेट्रोल की चोरी कैसे होती है। मैं अपना पर्सनल मेरे साथ जो हुआ भी दो तीन दिन पहले वही बताने वाला हूँ। जब भी आप पेट्रोल डलाने जाएँ तो आप ये ध्यान रखिएगा, वो मेरे पहचान के ही थे वहाँ, तो उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया। मैंने सौ रुपये का पेट्रोल डालने बोला तो उन्होंने क्या किया, पहले से तीस रुपये का डला हुआ था वहीं से स्टार्ट कर दिया। मेरे को कैसे पता, क्योंकि मैंने तीस रुपये का सामने वाले डलाया था और उसके बाद मैंने मीटर देखा था, लेकिन उनके बाद में मैंने ध्यान नहीं दिया और वहाँ से थोड़े ही दूर में मैंने सोचा दो मिनट वहीं खड़े होके कि पूरा डला है कि नहीं पेट्रोल। फिर मैंने फिर से बोला उसको कि पेट्रोल इसमें पूरा नहीं डाले हो आप, तो उसने बोला कि मैंने तो पूरा डाला, आपके साथ ऐसे कैसे करूँगा, क्योंकि वो मेरे पहचान का था इसलिए ऐसा तूने नहीं डाला है करके मैंने उसके साथ बहस किया और वो तीस रुपये का फिर से मेरे ऊपर, क्योंकि उसने ऐसा किया था तभी मेरे बाइक में तीस रुपये का पेट्रोल डाला। तो इसलिए आपको क्या क्या ध्यान रखना है, मैं अभी ये तीन चीज़ बताने वाला हूँ। सबसे पहला तो मैंने आपको बताया कि ऐसी होता है अगर आपके सामने वाला पचास रुपये का पेट्रोल डलाया या फिर पचास का डीजल ही लेके गया तो उसके बाद वो नोज़ल को अंदर नहीं रखते हैं, मतलब वापस से ज़ीरो पे नहीं लाते हैं। वैसे ही पकड़ के आप आएंगे, आपको बातों में उलझाया जाएगा और आपको पचास रुपये ज़ीरो नहीं दिखाएंगे, बातों से उलझाएंगे और पचास स्टार्ट करेंगे और उसके बाद आपको अगर डेढ़ सौ डलाना है तो डेढ़ सौ रुपये में रोक देते हैं। ये हुआ फर्स्ट ट्रिक। तो आपको शून्य ज़रूर देखना है जब भी आप पेट्रोल डलाने जाएं। और जो दूसरा है, दूसरे में जो ऐसा है यह आपको और भी शौक कर देगा कि पेट्रोल कैसे चोरी होती है या फिर डीजल से। दूसरा जो है उसमें अगर आप पेट्रोल डला रहे हैं, जो पढ़े लिखे नहीं होते उनके साथ अक्सर ऐसा होता है, क्योंकि उप मीटर अगर आप देखे होंगे तो ऊपर में रुपए दिया रहता है और जस्ट नीचे में कितना लीटर आया या फिर कितना पॉइंट डला है पेट्रोल ये दिखाया जाता है। अगर आप दो सौ का डला रहे हैं तो क्या होगा, अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आपको ऐसा दिखाया जाएगा, क्योंकि दो लीटर टू पॉइंट जीरो जीरो आएगा तो आपको दो सौ बता दिया जाएगा, बल्कि आपके गाड़ी में दो सौ का नहीं सिर्फ दो लीटर पेट्रोल डाला गया है। ऐसा होता है। और अभी टाइम में बहुत महंगा है पेट्रोल, क्योंकि आपको नीचे दो सौ नहीं कुछ और ऐसा दिखाया जाता है, इसलिए मैं आपको बता। और तीसरा जो है, अगर आप पेट्रोल डला रहे हैं तो आप जो नोज़ल रहता है पेट्रोल डालने उसको लॉक करा दीजिएगा, क्योंकि उसमें भी कुछ कुछ मात्रा में पेट्रोल कम आता है आपकी गाड़ी में। तो ये सभी बातों को ध्यान रखते हुए मैंने इस वीडियो को बताया, क्योंकि मेरे साथ हुआ है जो आपके साथ ना हो, या फिर किसान भाई और बहुत लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं, इसलिए इस वीडियो को बनाया गया है। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, या फिर आप डबल फिर से देखिएगा कि, कि आखिर ऐसा क्या बताया इस वीडियो में मैंने। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन। तो चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।